सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Digital Topic को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे हमारे चैनल पे आने वाली नई नई वीडियो आपको देखने को मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Digital Topic में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप भी जियो का नंबर चलाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह से घर बैठे ही पाँच जीबी डेटा जियो कंपनी से लोन पर ले सकते हैं। फ्रेंड्स, पाँच जीबी डेटा लोन से मेरा मतलब है कि आपको इंस्टेंट पैसे देने की आवश्यकता नहीं होगी। आपके पास बाद में भी अगर पैसे होते हैं तो आप बाद में उन्हें पे कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ, आप किस तरह से डेटा को लोन पर लेंगे और बाद में किस तरह से पैसे पे करेंगे। और फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना जरूर। तो फ्रेंड्स, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जहाँ पे वीडियो का लॉन्ग प्रोसेस होगा मैं वहाँ पे खुद ही वीडियो को स्किप कर दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं दोबारा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, अब आपको अपने जियो सिम में डेटा को लोन पे लेने के लिए आपको एक ऐप की जरूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है माई जियो। पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। फ्रेंड्स, पहले मैं अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा प्ले स्टोर ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स, अब आपको सबसे ऊपर ही सर्च बार में टाइप करना है माई जियो। जैसे कि आप देख सकते हो मैं टाइप कर चुका हूँ। जब आप इतना टाइप कर देंगे तो आपको सिंपली सर्च पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सामने माई जियो ऐप आ चुका है। फ्रेंड्स, अब आपको साइड में बटन मिल जाता है इंस्टॉल का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा माई जियो ऐप यहाँ पे डाउनलोड होने लग गया है। फ्रेंड्स, जब ये माई जियो ऐप आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा तो फिर इसके बाद में ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाता है। फ्रेंड्स, जब ये आपके फ़ोन में डाउनलोड और इंस्टॉल दोनों ही हो जाएगा तो आपको साइड में बटन मिल जाता है यहाँ पे ओपन का, जैसे कि मुझे मिल चुका है। अब आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा माई जियो ऐप ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाता है एंटर मोबाइल नंबर। यहाँ पे आपका जो भी जियो नंबर है वो आप यहाँ पे फिल कर देंगे। और फिर जब आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है लॉगिन का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे ओटीपी का ऑप्शन आ चुका है। और अब देख सकते हो आप मेरा ओटीपी यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल हो चुका है और यहाँ पे वेरीफाई होने लगा है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सामने कुछ परमिशंस आ चुकी हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा ऐप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपने जियो सिम का डेटा दिखा देता हूँ, जो कि यहाँ पे जीरो के बी लिखा हुआ भी आ रहा है। और अभी जैसे कि आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे गो टू मोबाइल, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं मोबाइल के ऑप्शन में आ चुका हूँ। फ्रेंड्स, अब मैं सिंपली थोड़ा नीचे स्क्रॉल करूँगा। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा साइड में यहाँ पे प्लान लिखा हुआ आ रहा है, जिसकी एक्सपायरी डेट यहाँ पे नीचे लिखी है। और फिर अब आप राइट साइड में देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे मेरी जीरो के बी लिखी हुई आ रही है। फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे फ़ोन में इस टाइम बिल्कुल भी नेट नहीं है और मुझे यहाँ पे वन जी बी डेटा उधार लेना है, तो इसके लिए आपको सिंपली ऊपर थ्री लाइन दिख जाती है, जैसे कि मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब आपको यहाँ पे तीसरा ऑप्शन मिल जाता है emergency data loan, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे।
और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब आपको अपनी जियो सिम में डेटा लोन पे लेने के लिए आपको नीचे बटन मिल जाता है प्रोसीड का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है डेटा वाउचर वन जीबी और अब जैसे कि यहाँ पे सेकंड नंबर पे लिखा है अवेलेबल क्वांटिटी। फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पे लिखा है फाइव, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने अभी तक यहाँ पे कोई भी डेटा लोन पर नहीं लिया है। मैं यहाँ पे पाँच बार वन वन जीबी करके पाँच जीबी तक डेटा उधार ले सकता हूँ। और फिर आपको साइड में प्राइस देखने को मिल जाते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वन जीबी डेटा ग्यारह रुपये का मिलता है। और यदि आप यहाँ पे एक एक करके पाँच जीबी डेटा उधार ले लेते हैं तो यहाँ पे आपके पचपन रुपये सीधा सीधा हो जाएंगे, जो आपको बाद में पे करने होते हैं। तो अब आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है गेट इमरजेंसी डेटा, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो ऊपर मेरा जियो नंबर और फिर नीचे मेरे को वन जीबी डेटा यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। और अब आपको तीसरे नंबर पे ऑप्शन मिल जाता है वैलिडिटी। फ्रेंड्स जो भी आपके मोबाइल में डेटा प्लान होगा, ये जो आपका वन जीबी डेटा आएगा ये उसी प्लान के हिसाब से आएगा। कहने का मतलब ये, यदि आपने कोई रिचार्ज करवा रखा है दो महीने का, तो आप जो ये वन जीबी डेटा उधार लेंगे ये भी आपका दो महीने तक ही चलेगा, इसकी वैलिडिटी भी दो महीने तक ही रहेगी। तो अब आपको नीचे बटन मिल जाता है फिर एक्टिवेट नाउ, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है और मुझे यहाँ पे वन जीबी डेटा अब मिल चुका है। तो अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे ऊपर एक मैसेज भी आ चुका है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ मेरा जो वन जीबी आया है वो कहाँ पर ऐड हुआ है। इसके लिए अब मैं सिंपली बैक प्रेस करूंगा। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं माई जियो ऐप के होम स्क्रीन पर आ चुका हूँ। फ्रेंड्स अब मैं अपने ऐप को एक बार रिफ्रेश कर दूंगा यहाँ से। और अभी जैसे कि आप देख सकते हो मैं अपने ऐप को रिफ्रेश कर चुका हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा भी आ रहा है अब वन जीबी। फ्रेंड्स अब मेरे जियो सिम में वन जीबी डेटा ऐड हो चुका है, जो कि मैंने अभी अभी लोन पे लिया है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ आपने जो अभी वन जीबी डेटा लिया है उसके जो आपको ग्यारह रुपये पे करने होंगे वो आप किस तरह से करेंगे। तो उसके लिए आपको दोबारा थ्री लाइन पर क्लिक करना है, जैसे कि मैं कर देता हूँ। और फिर आपको दोबारा इमरजेंसी डेटा लोन जो कि तीसरा नंबर ऑप्शन है, जैसे कि हमने पहले क्लिक किया था, अब आपको दोबारा क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। फ्रेंड्स अब आपको थोड़ा सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको नीचे बटन मिल जाता है प्रोसीड का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप सेकंड नंबर ऑप्शन देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे लिखा है अवेलेबल क्वांटिटी। फ्रेंड्स यहाँ पे पहले पाँच लिखा हुआ आ रहा था और अब जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे चार लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स अब मैं अपने जियो सिम पर वन जीबी डेटा उधार ले चुका हूँ और अभी मैं यहाँ पे चार बार में चार जीबी डेटा और उधार ले सकता हूँ। तो अब जैसे कि आप देखते हो मुझे नीचे यहाँ पे ग्यारह रुपये लिखे हुए आ रहे हैं। और यहाँ पे आप सेकंड नंबर ऑप्शन भी देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे लिखा है यूज्ड वाउचर एक। फ्रेंड्स क्योंकि मैं एक वाउचर यहाँ पे यूज़ कर चुका हूँ अपना, उसके लिए फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे ग्यारह रुपये पे करने होंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे वन जीबी डेटा उधार ले चुका हूँ। तो अब आपको ये पैसे पे करने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाता है क्लियर ड्यू, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ चुका है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप कई तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, जैसा कि यूपीआई में पेटीएम, गूगल पे, अमेजोन पे, यूपीआई। और अभी मैं आपको नीचे भी स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। और ऐसे ही आपको नीचे ऑप्शन मिल जाते हैं ATM, debit card, net banking, credit card. और फिर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है वॉलेट का, जैसे कि मैं आपको नीचे स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे आप अपने ग्यारह रुपए की पेमेंट अपने वॉलेट से भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैं आपको ये पेमेंट अपने डेबिट कार्ड से करके दिखाने वाला हूँ या कह लो एटीएम कार्ड से करके दिखाने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे आप सिंपली ऊपर की ओर स्क्रॉल करूंगा और अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है डेबिट एटीएम कार्ड। अब मैं सिंपली इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लूंगा।
और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे अपने डेबिट कार्ड की डिटेल को फिल कर देना है। तो अब आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाता है कार्ड नंबर का। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने डेबिट कार्ड की सोलह डिजिट फिल कर देनी है। और उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है एक्सपायरी मंथ का। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने कार्ड का एक्सपायरी मंथ फिल कर देना है। और उसके बाद आपको साइड में ऑप्शन मिल जाता है एक्सपायरी ईयर। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक्सपायरी ईयर फिल कर देनी है। और उसके बाद आपको साइड में ऑप्शन मिल जाता है सीवीवी कोड का। फ्रेंड्स आपका जो एटीएम कार्ड होगा उसके पीछे तीन अंकों का सीवीवी कोड होता है, जो कि आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है नेम ऑन कार्ड। फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कार्ड के ओनर का नाम फिल कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे सभी डिटेल को फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है पे का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। और फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ओटीपी का। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे ऊपर एक मैसेज भी आ चुका है। फ्रेंड्स इस मैसेज में छह अंकों का ओटीपी होता है, जो कि आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और फ्रेंड्स ये जो ओटीपी आपका जाएगा वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जाएगा, क्योंकि मेरे जो एटीएम कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मेरे मोबाइल में, इसलिए मुझे ऊपर एक मैसेज आया है। यदि आपके एटीएम कार्ड में कोई और मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो ये ओटीपी उस पर जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपना ओटीपी फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है सबमिट का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है। और फ्रेंड्स मुझे ऊपर एक मैसेज भी आ चुका है जो कि मेरे को यहाँ पे अलर्ट करता है कि मेरी पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुकी है। तो अब आपको यहाँ पे नीचे बटन मिल जाता है डन का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और फ्रेंड्स जैसे कि अब हमारे यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है, तो अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि जो मैंने अभी एक वाउचर वहाँ से लिया था उसकी पेमेंट का स्टेटस अब क्या शो कर रहा है। तो अब आपको यहाँ पे ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है जैसे कि हमने पहले किया था। और इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है emergency data loan, आप दोबारा यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा दोबारा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। अब आपको दोबारा नीचे स्क्रॉल करके प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना है जैसे आपने पहले किया था। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप मेरा बीच वाला ऑप्शन भी देख सकते हो। अब जैसे कि यहाँ पे लिखा है अवेलेबल क्वांटिटी, यहाँ पे फाइव दोबारा लिखकर आ चुका है। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से कुछ स्टेप फॉलो करके आप अपने जियो नंबर पे डेटा लोन पर ले सकते हैं और फिर जब आपके पास पैसे होंगे तब आप उन्हें पे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो, वीडियो को लाइक कर देना। और यदि आपको वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, कोई क्वेरी, कोई डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का पूरा जवाब देंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।